अगर आपके भी बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं और बड़े भी नहीं हो पा रहे हैं, आपके बालों में डेंड्रफ ही काफ़ी ज़्यादा है, बिल्कुल झाड़ू की तरह आपके बाल हो गए हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है दोस्तों। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। देखिए मेरे हाथों में आप देख रहे हैं ये है अदरक। जी हाँ दोस्तों, अदरक एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो गंजे सिर पर भी बाल ले जा, बाल ला देता है, लेकिन तरीका यूज़ करने का आना चाहिए। अभी आपको मैं बता रही हूँ, अदरक को इस तरीके से मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं या फिर ऐसे ही किसी ग्रेटर के हेल्प से ग्रेट कर लीजिए, क्योंकि अदरक हमारे बालों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है और इससे हमारे बालों की ग्रोथ इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है और हेयर फॉल तो बिल्कुल एक हफ्ते में कम हो जाता है। आपको इसे लगाना वैसे ही है जैसे मैं बता रही हूँ। देखिए मैंने अदरक को कद्दूकस करने के बाद इसे किसी स्टेनर की हेल्प से छान रही हूँ। इतना मैंने अदरक का जूस निकाल लिया, प्योर जूस। अभी मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप कई सारे एडवर्टाइजमेंट देखते हैं कि घरेलू रेमेडी से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हैं तो ये ऑयल यूज़ कीजिए, वो ऑयल यूज़ कीजिए, लेकिन आपको मैं ऑनेस्टली कहूँगी तो आप घरेलू रेमेडी की बात ही अलग है। जैसे कि यहाँ पर अदरक, अदरक का अगर आप ऑयल यूज़ करते हो तो घर बनाया हो तो काफ़ी अच्छा है, और ये अदरक का प्योर जूस अगर आप अपने बालों पर अप्लाई करते हो तो उसकी तो बात ही अलग है। अब सेकेंड इंग्रेडिएंट की बात करते हैं दोस्तों, इसके अंदर हमें एक विटामिन ई का कैप्सूल ऐड करना है जो कि ईवी ऑन 400 का है और आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। आपको बता दूं, विटामिन ई आपकी बालों की ग्रोथ को इतनी तेज़ी से बढ़ाता है कि आपको भी यकीन नहीं होगा। आप एक बारी इस रेमेडी को उपयोग करके देखिए, हफ्ते में दो बार इस रेमेडी को आप उपयोग कीजिएगा, आपको पता लग जाएगा कि इस रेमेडी के फ़ायदे क्या है। क्योंकि डेली विटामिन ई का हर वीक वीक में दो बार या तीन बार, तीन बार भी आप इसे उपयोग कर सकते हैं। विटामिन ई आपके बालों को बढ़ाने में मदद करता है, साथ ही साथ हेयर फॉल को बंद करता है, साथ ही साथ अगर आपको डैंड्रफ और डैंड्रफ को ख़त्म करने का काम भी करता है, साथ ही साथ आपके अगर बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई और रूखे रूखे रहते हैं उनमें चमक लाने का काम भी करता है विटामिन ई का एक कैप्सूल। अब हम बात करते हैं हम थर्ड इंग्रेडिएंट की। तो मैंने यहाँ पर third ingredient aloe vera gel लिया है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आपको ज़्यादा और इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो आप फ्रेश एलोवेरा की पत्ती से एलोवेरा जेल निकालें। मेरे पास यहाँ पर रेडीमेड, रेडीमेड एलोवेरा जेल था तो मैंने रेडीमेड यूज़ कर लिया है। अभी इसे बहुत अच्छे से मिलाए, आप दो तीन मिनट तक अच्छे से मिलाए तो ये अच्छे से मिल जाएगा। लगातार मिलाते रहे। दोस्तों इस रेमेडी के उपयोग से आपके बाल लंबे, काले, सुंदर और घने और चमकदार हो जाएंगे। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसे लगाना कैसे है।
बाल धोने के दो घंटे पहले ऐसे किसी कॉटन की हेल्प से पहले बालों की पूरी स्कैल्प में बहुत अच्छे से इसे लगाएंगे, टकली के ऊपर पूरे बहुत अच्छे से लगाएंगे, उसके बाद पूरे बालों में अप्लाई करेंगे और उसके बाद अपने बालों में लगातार दस मिनट तक कंघी करेंगे, जिससे कि आपके पूरे बालों में अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद लग जाने के दो घंटे बाद अपने बालों को किसी भी माइल्ड शैम्पू से वॉश कर दीजिए दोस्तों। पहले ही यूज़ में आप फ़ायदा देखेंगे। ऐसा आप हफ्ते में तीन बार कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।